नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा, hindi parakh में आपका स्वागत है। आज के विषय है छायावाद। हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित अन्य वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। आधुनिक काल में हिंदी कविता के विकास का तीसरा पड़ाव छायावाद है। आधुनिक काल में हिंदी कविता का पहला पड़ाव भारतेंदु युग है, दूसरा पड़ाव यानी चरण द्विवेदी युग है और तीसरा पड़ाव छायावाद है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मुकुटधर पांडे को छायावाद का जनक माना है। छायावाद शब्द का पहली बार प्रयोग मुकुटधर पांडे ने हिंदी में छायावाद लेख में किया। हिंदी में छायावाद जो लेख है, जबलपुर से प्रकाशित होने वाली पत्रिका श्री शारदा में 1920 ईस्वी में छपी थी। छायावाद का उद्भव द्विवेदी युगीन इतिवृत्तात्मकता यानी वर्णात्मकता के प्रति विद्रोह के फलस्वरूप हुआ। नगेंद्र ने छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह कहा है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने छायावाद के संबंध में कहा है, परमात्मा की छाया आत्मा में और आत्मा की आत्मा की छाया परमात्मा में पड़ने लगती है तो यही छायावाद है। जयशंकर प्रसाद के शब्दों में, जब वेदना के आधार पर स्व अनुभूतिमयी होने लगे तब हिंदी में उसे छायावाद के नाम से अभिहित किया गया। छायावाद के कवि चतुष्टय यानी छायावाद के चार स्तंभ हैं, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा। छायावाद काव्य की विशेषताएं: सूक्ष्म भावों की अभिव्यक्ति, प्रेम, विरह और करुणा की मार्मिक अभिव्यक्ति, सौंदर्य भावना की मुख्य प्रवृत्ति, निजी सुख दुख की आत्म अभिव्यक्ति, मय शैली का प्रयोग, प्रकृति प्रेम की अभिव्यक्ति, रहस्यवाद की व्यंजना। जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय। जयशंकर प्रसाद का जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के प्रसिद्ध सुंघनी साहू के परिवार में हुआ था। इनका निधन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। इनकी माता का नाम मुन्नी देवी और पिता का नाम देवी प्रसाद है। इनके गुरु हुए मोहिनी लाल। बचपन का नाम झारखंडी था। जयशंकर प्रसाद की रचनाएं, इनकी छायावादी रचनाएं हैं झरना 1918 ईस्वी में प्रकाशित हुई, आंसू 1925 ईस्वी में, लहर 1933 ईस्वी में, कामायनी 1935 ईस्वी में। या झरना, आंसू, लहर, कामायनी, कामायनी इनकी अंतिम रचना है।
यह छायावादी रचना है। तो छायावाद का काल विभाजन अभी आपने पढ़ा 1918 ईस्वी से 1936 ईस्वी तक। ये आप देख रहे हैं काल विभाजन झरना 1918 ईस्वी में और अंतिम जो रचना इनकी छायावादी रचना कामायनी 1935 ईस्वी में। इसलिए इन चारों रचनाओं को छायावादी रचनाएं कहा गया। इनकी अन्य रचनाएं उर्वशी 1909 ईस्वी में, रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचित भी काव्य रचना उर्वशी है। अगर परीक्षा में प्रश्न आए कि उर्वशी निम्नलिखित में से किसकी रचना है और विकल्प में जयशंकर प्रसाद और रामधारी सिंह दिनकर हो तो आप तो रामधारी सिंह दिनकर को सही उत्तर मानेंगे। विकल्प में केवल जयशंकर प्रसाद हो तो, तो जयशंकर प्रसाद को सही उत्तर मानेंगे। वन मिलन 1909 ईस्वी में, अयोध्या का उद्धार 1910 ईस्वी में प्रकाशित हुई, शोकोच्छ्वास 1910 ईस्वी में, बभ्रुवाहन 1911 ईस्वी में, कानन कुसुम 1913 ईस्वी में, महाराणा का महत्व 1914 ईस्वी में, चित्राधार चित्राधार ब्रज भाषा में लिखित सारे काव्य का संग्रह चित्रधार में प्रकाशित हुई है। और ये जो अन्य रचनाएं हैं ये सारी रचनाएं द्विवेदी युगीन काव्य रचनाएं हैं। जयशंकर प्रसाद ने ऐतिहासिक नाटकों का भी लेखन किया है। चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, जन्मेजय का नाग यज्ञ, अजात शत्रु, राजश्री, प्रायश्चित, विशाख इनके प्रमुख नाटक हैं। इनके द्वारा रचित उपन्यास है कंकाल, तितली, इरावती। इरावती इनकी अपूर्ण रचना है, अधूरी रचना है। कहानी संग्रह है प्रतिध्वनि, छाया, आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल। इनकी प्रमुख कविताएं हैं अशोक की चिंता, आंखों में अलख जगाने का, अब जागो जीवन के प्रभात, बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट उषा नागरी। जयशंकर प्रसाद से संबंधित परीक्षोपयोगी विशेष टिप्पणी है। जयशंकर प्रसाद ब्रज भाषा में कलाधर नाम उपनाम से कविताएं लिखा करते थे। प्रसाद की पहली कविता सावन पंचक 1906 ईस्वी में भारतेंदु पत्रिका में कलाधर नाम से छपी थी। इनकी प्रथम छायावादी कविता प्रथम प्रभात 1918 ईस्वी में प्रकाशित हुई। प्रथम प्रभात को हिंदी की पहली छायावादी कविता मानी जाती है। जयशंकर प्रसाद कृत झरना छायावाद का प्रथम काव्य संग्रह माना जाता है और प्रथम प्रभात को हिंदी कविता की पहली छायावादी कविता मानी जाती है। इसे छायावाद का यानी झरना को छायावाद की प्रथम प्रयोगशाला भी कहा जाता है। जयशंकर प्रसाद रचित आंसू वीरा प्रधान स्मृति काव्य है, जिसे हिंदी का मेघदूत कहा जाता है। मेघदूत के रचयिता कालिदास हैं और हिंदी का मेघदूत कहा जाता है आंसू को कहा जाता है।
जयशंकर प्रसाद की अंतिम रचना कामायनी है, जिसमें पंद्रह सर्ग हैं। कामायनी के प्रमुख पात्र और उनके प्रतीक है। कामायनी प्रतीकात्मक रूप में लिखी गई एक महाकाव्य है। मनु जो पात्र है वह मन का प्रतीक है, श्रद्धा हृदय का प्रतीक है, ईड़ा बुद्धि का प्रतीक है, कुमार मानव का प्रतीक है। आचार्य शांति प्रिय द्विवेदी ने कामायनी को छायावाद का उपनिषद कहा है। छायावाद का उपनिषद किसे कहा जाता है? तो कामायनी को कहा जाता है। किसने कहा? आचार्य शांति प्रिय द्विवेदी ने कहा। नगेंद्र ने कामायनी को मानव चेतना के विकास का महाकाव्य कहा। मानव चेतना के विकास का महाकाव्य कामायनी को कहा जाता है। गजानन माधव मुक्ति बोध ने कामायनी को फैंटेसी कहा है। नंद दुलारे वाजपेयी ने कामायनी को नए युग का प्रतिनिधि काव्य माना है। नए युग का प्रतिनिधि काव्य कामायनी को कहा जाता है। किसने कहा? नंद दुलारे वाजपेयी ने कहा। इसके बाद जानते हैं छायावाद के दूसरे स्तंभ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जीवन परिचय। निराला का जन्म बंगाल के मेदिनीपुर जिले के महिषादल रियासत में अठारह ईस्वी में और मृत्यु इलाहाबाद में उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई। इनके बचपन का नाम है सूर्य कुमार, छद्म नाम है गरगज सिंह वर्मा। इनके पिता हुए राम साहेब त्रिपाठी, पत्नी मनोहरा देवी और पुत्री सरोज। निराला की रचनाएं हैं छायावादी रचनाएं हैं अनामिका 1923 ईस्वी में प्रकाशित हुई, परिमल 1930 ईस्वी में, गीतिका 1936 ईस्वी में, तुलसीदास 1938 ईस्वी में। इनकी अन्य रचनाएं हैं कुकुरमुत्ता, बेला, नए पत्ते, अर्चना, आराधना, गीतगुंज, अणिमा। इन्होंने गद्य रचनाएं भी लिखी हैं लिली, चातुरी चमार, अप्सरा, अलका, प्रभावती, निरुपमा। इनकी प्रमुख कविताएं हैं सरोज स्मृति, राम की शक्ति पूजा, सांध्य सुंदरी, अपरा, भिक्षुक, बादल राग, विधवा, शेफालिका, जागो फिर एक बार, महाराज शिवाजी के पत्र, वरदे वीणा वादिनी वरदे, गर्म पकौड़ी, तोड़ती पत्थर। निराला से संबंधित परीक्षोपयोगी विशेष टिप्पणियां हैं। निराला को महापुराण कवि कहा जाता है। रामविलास शर्मा ने निराला की प्रथम रचना भारत माता की वंदना को मानते हैं, जो 1920 ईस्वी में प्रकाशित हुई। निराला का प्रथम काव्य संग्रह अनामिका है।
कविता जूही की कली को महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका में छापने से इनकार कर दिया था। हिंदी में मुक्त छंद की प्रथम कविता जूही की कली है। इन्होंने मतवाला और समन्वय पत्रों का संपादन किया। निराला को हिंदी में मुक्त छंद का प्रवर्तक माना जाता है। आलोचकों ने मुक्त छंद को रबड़ छंद या केचुआ छंद कहकर निराला का उपहास उड़ाया था। नामवर सिंह ने निराला को छंदों का गुरु कहा है। निराला रचित राम की शक्ति पूजा का कथानक बंगाल बंगला के कृतिवास रामायण से लिया गया है। कुकुरमुत्ता व्यंग्य प्रधान कविता है। इसमें उन्होंने प्रतीक रूप में पूंजीवादी और श्रमिक वर्ग के जीवन की विषमता का चित्रण किया गया है। पूंजीवादी वर्ग का प्रतीक गुलाब और श्रमिक वर्ग का प्रतीक कुकुरमुत्ता है। निराला ओज औदात यानी उदारता और विद्रोह के कवि हैं। इस कारण इनकी तुलना अमेरिकी कवि व्हिटमैन से की जाती है। निराला की सरोज स्मृति एक सर्वश्रेष्ठ शोक गीत है। छायावाद के तीसरे स्तंभ के रूप में है सुमित्रा नंदन पंत। इनका जीवन परिचय है। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के कौसानी गांव में सन 1900 ईस्वी में और देहावसान 1977 ईस्वी में इलाहाबाद में हुआ था। इनके पिता का नाम गंगदत्त है। बचपन का नाम पंत जी का गुसाई दत्त है। पंत कवि होने के साथ एक कुशल चित्रकार भी थे। सुमित्रा नंदन पंत की रचनाएं हैं, छायावादी रचनाएं हैं उच्छ्वास, ग्रंथि, वीणा, पल्लव, गुंजन। प्रगतिवादी रचनाएं हैं ग्राम्या, युगांत, युगवाणी। अरविंद दर्शन से प्रभावित रचनाएं हैं स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूलि, उत्तरा, कला और बूढ़ा चांद, वाणी। नव मानवतावादी रचनाएं हैं लोकायतन, चिदम्बरा, गीत, हंस, पौ फटने से पहले, समाधिता। तो यहाँ देख रहे हैं सुमित्रा नंदन पंत की रचनाओं को चार भागों में बांटा जा सकता है। छायावादी रचनाएं, प्रगत प्रगतिवादी रचनाएं, अरविंद दर्शन से प्रभावित रचनाएं और नव मानवतावादी रचनाएं। सुमित्रा नंदन पंत के काव्य नाटक हैं रजत शिखर, शिल्पी, सुवर्ण, मधुवन, युग पुरुष, छाया, मानसी, ज्योत्सना। इनकी प्रमुख कविताएं हैं नौका विहार, परिवर्तन, भावी पत्नी के प्रति, मार्क्स के प्रति, बापू के प्रति, मौन निमंत्रण, सांध्य तारा, ग्राम श्री। सुमित्रा नंदन पंत से संबंधित परीक्षोपयोगी विशेष टिप्पणियां हैं। पंत की प्रथम कविता संग्रह गिरजे का घंटा है। इनकी पहली छायावादी रचना उच्छ्वास है। पंत को प्रकृति का सुकुमार कवि और संवेदनशील इंद्रिय बोध का कवि कहा जाता है। पंत जी ने लिखा है, छोड़ द्रुमों की मधुर छाया, तोड़ प्रकृति से माया, बाले तेरी बाल जाल में उलझा दूं कैसे लोचन। इसीलिए पंत जी को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। पंत की काव्य कृति चिदम्बरा पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है। इनकी रचना कला और बूढ़ा चांद पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है। लोकायतन पर सोवियत लैंड पुरस्कार मिला है। यह रचना महात्मा गांधी के जीवन पर लिखा गया है। पंत रचित पल्लव की भूमिका को पंत रचित पल्लव की भूमिका को छायावाद का घोषणा पत्र मैनिफेस्टो कहा जाता है। पंत और हरिवंश राय बच्चन की सम्मिलित रचनाओं का संग्रह है खादी के फूल। छायावाद के चौथे स्तंभ के रूप में है लेखिका कवयित्री महादेवी वर्मा। इनका जीवन परिचय है। महादेवी वर्मा का जन्म 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद और निधन इलाहाबाद उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम गोविंद प्रसाद वर्मा, उनकी माता हेमरानी साधारण कवित्री थी। नौ वर्ष की अल्पायु में उनका विवाह स्वरूप नारायण वर्मा से हो गया था। महादेवी वर्मा की रचनाएं हैं काव्य संग्रह है निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, यामा। गद्य रचनाएं अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथ ही श्रृंखला की कड़ियाँ। प्रमुख कविताएं हे धरा की अमरसुत, पंथ होने दो अपरिचित, तुझको अशेष प्रणाम, सप्तपर्णा, दीपशिखा, जाग तुझको दूर जाना, जाग बेसुध जाग। महादेवी वर्मा से संबंधित परिचयोपयोगी विशेष टिप्पणियां हैं। महादेवी वर्मा को हिंदी के विशाल मंदिर का वीणा पाणी कहा जाता है। महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है। यामा पर महा यामा पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है। भारत सरकार ने महादेवी वर्मा को पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया। महादेवी वर्मा के काव्य में विरह की प्रधानता है, जो लौकिक न होकर अलौकिक विरह है। मैं नीर भरी दुख की बदली उमड़ी कल थी मिट आज चली, यह महादेवी वर्मा की प्रसिद्ध काव्य पंक्ति है। महादेवी वर्मा संस्मरण और रेखाचित्र विधा में भी रचनाएं लिखी। छायावाद के अन्य रचनाकार हैं उदय शंकर भट्ट, राका, मानसी, विसर्जन, युगदीप, अमृत और विष, यथार्थ और कल्पना इनके प्रमुख रचनाएं हैं। मोहनलाल महतो वियोगी, निर्माल्या, एकतारा, कल्पना इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। डॉक्टर राम कुमार द्वारा डॉक्टर राम कुमार वर्मा द्वारा रचित रचनाएं हैं चित्ररेखा, आकाश गंगा, अंजलि, एकलव्य, वीर हमीर, चित्तौड़ की चीता। उपेंद्र नाथ अश्क द्वारा रचित रचनाएं हैं प्रातः दीप, बरगद की बेटी, चांदनी रात और अजगर दीप जलेगा। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आपके परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है। जयशंकर प्रसाद रचित प्रेम पथिक की रचना पहले ब्रज भाषा में की गई थी, लेकिन बाद में उसे खड़ी बोली में अनुवाद कर दिया गया। किस रचना को? प्रेम पथिक को। ले चल मुझे भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे, इस काव्य पंक्ति के आधार पर जयशंकर प्रसाद पर पलायनवादी होने का आरोप लगा था। बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट उषा नागरी, यह काव्य पंक्ति जयशंकर प्रसाद की है। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। जयशंकर प्रसाद रचित ये काव्य पंक्तियाँ चंद्रगुप्त नाटक से उद्धृत हैं। वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, निकल कर नैनों से चुपचाप वही कविता होगी अनजान। ये प्रसिद्ध काव्य पंक्तियाँ सुमित्रा नंदन पंत की है। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। हमें सपोर्ट करने के लिए hindi parakh को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और अपने साथियों के बीच शेयर करें। नमस्कार।